साल 2023 की शुरुआत में आई हिंडनबर्ग की रिसर्च की रिपोर्ट ने Adani ग्रुप को हिलाकर रख दिया था। अब एक बार फिर इसने Adani ग्रुप पर सवाल खड़े किए हैं। खासतौर पर डेलाइट के त्यागपत्र के बाद से Adani ग्रुप में जो घमासान मचा हुआ है, उससे Adani ग्रुप की मुश्किलें बढ़ती दिख रही हैं। जब से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट सामने आई है, तब से Adani ग्रुप को झटके पर झटके लग रहे हैं। पहले कंपनी के शेयर डूबते चले गए, फिर निवेशकों का भरोसा भी उठने लगा। जैसे तैसे कर कंपनी ने खुद को संभाला। अभी भी कंपनी की वैल्यू साल की शुरुआत की दौर के समय से आधी ही बची है। बस राहत इतनी है कि Adani ग्रुप खुद को बचाने में कामयाब हो गया है। लेकिन अब एक बार फिर हिंडनबर्ग रिसर्च ने डेलाइट के त्यागपत्र को लेकर सवाल उठाकर Adani ग्रुप को कटघरे में खड़ा कर दिया है। दरअसल Adani ग्रुप की flagship company Adani port and special economic zone की ऑडिटर पद पर काम करने वाली डेलाइट ने इस्तीफा दे दिया है। डेलाइट दुनिया की टॉप ऑडिटिंग कंपनी में से एक है, जो 2017 से Adani पोर्ट के साथ जुड़ी हुई थी। डेलाइट को Adani पोर्ट की ऑडिटिंग के लिए 2017 में कार्यभार सौंपा गया था और जुलाई 2022 के दौरान इसका कार्यकाल पांच साल आगे के लिए भी बढ़ा दिया गया था। Adani पोर्ट की ऑडिटर पद से डेलाइट के इस्तीफा देने के बाद ही कंपनी ने नया auditor M S K A and associates chartered accountants को अपना नया ऑडिटर नियुक्त कर लिया है। इसी त्यागपत्र को लेकर हिंडनबर्ग ने कहा है कि फिर अचानक से इसका इस्तीफा कई सवाल खड़ा करता है। हिंडनबर्ग की ओर से जारी एक परिपत्र में कहा गया है कि Adani पोर्ट ऑडिटिंग के लिए डेलाइट को पर्याप्त जानकारी देने में असफल रही है। इसके अलावा उन तीन ट्रांजैक्शन को लेकर भी जानकारी नहीं दी गई है जिसे Hindenburg की रिपोर्ट में जिक्र किया गया था। इस पर भी डेलाइट ने चिंता व्यक्त की थी। हिंडनबर्ग रिसर्च ने कहा कि ऐसे में जब Adani पोर्ट से बातचीत में सहमति नहीं बन पाई तो डेलाइट ने इस्तीफे का मन बना लिया। अब हिंडन की इस रिपोर्ट ने एक बार फिर से Adani ग्रुप को घेर लिया है। देखना होगा कि कंपनी की तरफ से क्या जवाब आता है। db live ki report.